नमस्कार, आयुर्वेद विद साइंस Kripa Shakti में जितने भी दर्शक हम सबको देखते हैं, कोटि कोटि उन सबको प्रणाम। आप सबके जीवन में जैसे मैं बार बार कहता हूँ, Kripa Shakti एक दुनिया का ऐसा व्यवस्था जहाँ पर आपके जीवन से जुड़ी हुई हर एक समस्या का निदान के साथ साथ मेरा प्रयास कि आपके जीवन में कोई रोग ना रहे, आप जहाँ रहें अपने जीवन में मस्त रहें, आनंद में रहें, कुशल रहें, सुखमय रहें। अगर जीवन में कोई बीमारी आ भी गई है तो उस बीमारी को किस तरह से दूर करें, यही हम सबको सीखना यहाँ पर पड़ता है। और मैं बार बार कहता हूँ, जीवन मिला है इसलिए नहीं कि आप बार बार अपने जीवन में दवा का इस्तेमाल करें, बार बार खुद पे आरोप लगाते रहें, बार बार ये कहते रहें कि मेरी किस्मत में, मेरे भाग्य में यही सब लिखा है कि ज़िंदगी भर सुबह से लेकर शाम तक दवा खाऊं। अगर ज़िंदगी में दवा छोड़ना है तो ही आपको Kripa Shakti में आना है। अगर आपको दवा खाते रहना है तो हमारे यहाँ आपका कोई व्यवस्था नहीं है, मैं आपके लिए कोई मदद नहीं कर सकता हूँ। क्योंकि मैं बार बार लोगों से एक बात की आग्रह भी करता हूँ, प्रार्थना भी करता हूँ कि जीवन इसलिए नहीं मिला है कि जैसे चाहते हैं वैसे जीवन जीते हैं, नहीं, जीवन इसलिए मिला है कि जब तक जिए तब तक निरोगी बनकर जिए, जब तक ये शरीर रहे मस्त रहे, कोई दवा की जरूरत ना हो, कोई हॉस्पिटल की जरूरत ना हो, कोई डॉक्टर की जरूरत ना हो। अगर पड़े भी कुछ समय के लिए आप दवा खाएं और निरोग हो जाएं। लेकिन आजकल तो बड़ी स्थिति अलग सी है इस देश में। रोज प्रतिदिन आप दवा खाते हैं, प्रतिदिन सुबह से लेकर रात तक, कभी दो गोली, कभी चार गोली, कभी दोपहर, कभी शाम, कभी सुबह। लेकिन बीमारी जो आपके जीवन में एक बार बैठ जाती है वो आपके मरते दम तक निकलने का प्रयास नहीं करती। क्योंकि गलती एक ही जगह पर नहीं, दूसरी गलती एक और भी है कि हम वो बीमारी से क्या सही मायने में निकलना चाहते हैं क्या। अगर आपको भी कोई बीमारी है तो ये लाइव कार्यक्रम में आप हमें फ़ोन करें, पूछिए अपने जीवन के, अपनी बीमारी के बारे में कि बीमारी आप ही को क्यों हुई और इससे कैसे आपको बाहर निकलना है। एक आज ऐसा विषय मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। बहुत सारे लोगों को हमारे पास कॉल आता है कि नसों में सुनापन आ रहा है, नसों के अंदर जकड़न सी आ रही है, बैठे बैठे सोते सोते नसें अकड़ सी जा रही है। जब भी हम सोते हैं तो ऐसा लगता है कि जैसे जान निकल जाएगा। बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा पिंडलियों पे नसें की नसें चढ़ जाती है, वो बैठे बैठे रहेंगे, पैर फैलाएंगे, पैर फैलेगा ही नहीं, सोए रहेंगे, सोए के सो के उठेंगे तो पूरे के पूरी बॉडी में जकड़न हो जाती है। कभी सर्वाइकल की प्रॉब्लम है, कभी हिप की प्रॉब्लम है, कभी ज्वाइंट की प्रॉब्लम है, कभी घुटने दर्द की प्रॉब्लम है। इन तमाम रोगों का एक ही विवेचना है और वो ये है कि आपको कहीं ना कहीं नसों के अंदर इन्फेक्शन शुरू है, नसों में कहीं ना कहीं आपको प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। और मैं पूरे भारत में तो मैं नहीं कहूँगा, पूरी मॉडर्न साइंस में नसों को ठीक करने के लिए कोई आज तक औषधि का मैं कहूँगा खोज ही नहीं हो पाया है या उसकी तरफ किसी ने ध्यान ही नहीं दिया है। सिर्फ दर्द की दवा मौजूद है, लेकिन नसों को ठीक करने की कोई दवा मौजूद नहीं है, जिससे कि आपके जीवन में बीमारी बार-बार जन्म लेती है। इसलिए हमने आयुर्वेद में वो तमाम रिसर्च को खोजा है जो आपकी नसों को ठीक कर सकती है, आपकी एक-एक नस को पूरी तरह से स्वस्थ कर सकती है, जिसके द्वारा आपके जीवन में जो भी नसों से संबंधित बीमारी है उसको उपचार ठीक प्रकार से हो सके और उसका निदान ठीक प्रकार से हो सके। जैसे मान लीजिए कि कोई चल रहा है व्यक्ति, चलते चलते उसके घुटने में दर्द हो रहा है, घुटने से कटकट की आवाज आ रही है, या आप बैठे बैठे आपके पैरों के अंदर नस खींचना शुरू हो गया, आप कहीं कंप्यूटर पे काम कर रहे हैं, आपकी पता चले गर्दन हिल गई, अगर आप सो रहे हैं करवट बदलें, करवट बदलते बदलते आपको अचानक अकड़न हो गया बॉडी के अंदर। ये सारे के सारे जो लक्षण हैं ये बेसिकली नस वेरिकोज से रिलेटेड बीमारी है आपको। और जब तक मैं कहता हूं कि शरीर के हमारे दो पार्ट होता है, एक शिशिर धार एक मध्य धार। जब भी आपको मध्य धार में प्रॉब्लम होगी उसके लिए मॉडर्न साइंस में कोई औषधि ही नहीं बनी है कि उसके द्वारा आप अपने उपचार को कर सकते हैं। मॉडर्न साइंस में एक चीज ध्यान रखिए कि विज्ञान बहुत तरक्की किया है, लेकिन विज्ञान ने बहुत हद तक किसी चीज पे अभी भी कामयाबी नहीं हासिल कर पाया। लेकिन आयुर्वेद से ही विज्ञान की एक व्यवस्था को जन्म हुआ है और आयुर्वेद ने जिस तरह से अपने हजारों सालों की अपनी विरासत को समा कर रखा हुआ है, आज वो आयुर्वेद में दिखने को मिलता है। लेकिन प्रॉब्लम सिर्फ नियत की है। हम आयुर्वेद में अभी भी इतने पीछे हैं जितने कभी सोच भी नहीं सकते हैं। वेरिकोज की जब हम मेडिसिन्स बना रहे थे, औषधि का निर्माण हो रहा था, लोग कहते थे महाराज जी कैसी बात कर रहे हैं, इसकी मेडिसिन्स कभी बन नहीं सकती, क्या कभी बन सकती है, नहीं बन सकती। लेकिन हमने वो करके दिखाया कि नहीं, वेरिकोज से रिलेटेड अगर आपको कोई बीमारी है, नसें आपकी काली हो रही हों, नसों के अंदर खून का संचार नहीं हो पा रहा हो, जो भी नसों से संबंधित आपकी बीमारी है, उस सभी बीमारी दूर हो सकती है। और उसके लिए हमने वेरिको जेल्स किट के नाम से आपके बीमारी के लिए अलग से एक व्यवस्था बनाई। उसके ऊपर लगाने के लिए अलग से क्रीम और उसके खाने के लिए टैबलेट अलग से, ताकि आपको अंदरूनी व्यवस्था को ठीक किया जाए, प्लस जिसकी वजह से आपको नसों में प्रॉब्लम होती है। क्योंकि अगर किसी व्यक्ति को सर्वाइकल की प्रॉब्लम है, किसी व्यक्ति को माइग्रेन की प्रॉब्लम है, किसी व्यक्ति के ज्वाइंट में प्रॉब्लम है, किसी की नसों में अकड़न की प्रॉब्लम है या नसों में दर्द की प्रॉब्लम है, ये सारी की सारी व्यवस्थाएं आपकी जो है उन नसों से प्रभावित होती है। नसों से प्रभावित इसलिए होती है क्योंकि जो रसायन आपके जीवन में है, क्योंकि जिस तरह से आप एलोपैथी के अंदर इंजेक्शंस लेते हैं, उसी तरह से आयुर्वेद में रसायन का भी निर्माण होता है। रसायन का काम सिर्फ इतना ही नहीं है कि आपने कोई च्यवनप्राश ले लिया, कोई आपने जूस ले लिया तो आप उसको रसायन कहेंगे, नहीं।
रसायन का मतलब यह है कि जो तत्व बात कफ पित्त के जो बराबरी, जो समतल व्यवस्था को कर सकें, ना बात की ज़्यादा अधिकता हो, ना पित्त की ज़्यादा अधिकता हो, ना कफ की ज़्यादा अधिकता हो, वो तीनों को बैलेंस करने के लिए जिस तत्व की जरूरत पड़ती है वो है रसायन शास्त्र। आयुर्वेद में रसायन शास्त्र की बहुत सुंदर सुंदर पद्धतियां हैं। अगर आप सच में चाहते हैं कि आप निरोगी बने, आप सच में चाहते हैं कि आपके जीवन से दवा छूट जाए, आप सच में चाहते हैं कि आपका पैसा बचे, तो मेरी बात को थोड़ा सा ध्यान से समझने का प्रयास करें, क्योंकि ये प्रोग्राम मैं इसलिए आप सबके पास सामने लेकर आता हूं ताकि जो जीवन में आपकी इतने सालों से जो बीमारी अभी तक आप उसका निवारण नहीं जान पा रहे थे, कभी आप हॉस्पिटल, कभी उस डॉक्टर, कभी उस चेकअप, कभी उस पैथोलॉजी, एक व्यक्ति सुबह से लेकर शाम तक, मुझे लगता है इस भारत में औसतन 80% लोग दवा का सेवन करते हैं प्रतिदिन। 80% भारत में लोग दवा का सेवन करते हैं। कोई पेन किलर खाता है, कोई डायबिटिक की दवा खाता है, कोई ज्वाइंट पेन की दवा खाता है, कोई हिप की दवा खाता है, कोई सर्वाइकल का खाता है, कोई किडनी की दवा खाता है। कोई ना कोई व्यक्ति किसी ना किसी प्रकार से दवा का सेवन कर ही रहा है। तो उस दवा से कैसे हम सब बचें, उस दवा को ऐसा हम कौन सी औषधि का सेवन करें कि दवाई हमारे जीवन से छूट जाए, यही मैं Kripa Shakti के माध्यम से आप तक पहुंचाने का प्रयास करता हूं। और इसलिए मैंने ये बेरिकोज जो बेंस में आपको बता रहा हूं, जिनको भी नसों से संबंधित दिक्कत है, जिन लोगों ने नसों की दवाइयां अभी तक दवा तो कोई मॉडर्न साइंस में बनी नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है कि आपने तमाम प्रकार के उपचार करा लिए हों और फिर भी आपके जीवन में नसों का जकड़न, नसों के अंदर ब्लैकनेस, आपके पैरों में दिक्कत, चलने फिरने में दिक्कत, करवट बदलने में दिक्कत, सर में दिक्कत, आपके गर्दन में दिक्कत, सभी प्रकार के दिक्कतों के लिए यह सबसे सुंदर औषधि का मैंने निर्माण किया है, जिसका नाम है वेरिकोज जेल, जिसमें कि आपको कैप्सूल के साथ साथ हमने दो फॉर्मेट इसके अंदर रखा है। कैप्सूल तो रखा ही रखा है, साथ में क्रीम प्रकार के, जैसे कि आप मॉइस्चराइजर क्रीम होता है, ऐसे हमने क्रीम भी रखा है। हल्का सा लेना है और पूरे जहां भी आपको नसों में दर्द होता है उसके ऊपर सिर्फ इसको रब कर देना है, आपको उसको मालिश नहीं करना है, सिर्फ उस पर हल्का सा लगा देना है। हल्का सा लगाने से क्या होगा कि इस जो नसों के अंदर ऊपरी भाग में, क्योंकि नसों के पांच लेयर होता है, पांच परत होती है, एक दो तीन चार पांच, बीच वाले पेयर में, बीच वाले परत में हमारे ब्लड घूमता है, सेकेंड वाले परत में वायु घूमती है, उसके ऊपर जो है जल का प्रभाव होता है। तो जो लेयर एक दो तीन लेयर के बाद की जो दो लेयर होती है वो हमारी बॉडी की इम्यूनिटी का लेयर होता है कि अगर बॉडी में इम्यूनिटी कम होगी तो उस लेयर को प्रभावित करेगी, धीरे धीरे फिर नसों के अंदर आपकी ब्लैकनेस आनी शुरू हो जाएगी, धीरे धीरे नसें फूलना शुरू हो जाएगा। अगर आपको भी अगर ऐसी दिक्कत है तो आप एक बार अपनी नसों को जरूर देखें कि क्या आपकी नसें कहीं ब्लैक तो नहीं पड़ रही हैं, क्योंकि नसें मोस्टली टाइम पे हल्की सी ग्रीनेस होती है, हल्की सी हरा उसके अंदर कलर। अगर अगर आपका शरीर स्वस्थ है, स्वस्थ अगर अस्वस्थ है, ये जानने का सबसे सुंदर तरीका आपका ये है। यहां पर आप चेक करें कि जो आपकी नसें हैं, वो कहीं ब्लैक तो नहीं हो रही है, कोई हल्का सा उसके अंदर ब्लैकनेस तो नहीं आ रहा। अगर ये ब्लैकनेस आ रहा है तो बिल्कुल आपको अब सतर्क होने की ज़रूरत है। अब आपको जानने की ज़रूरत है कि कहीं ना कहीं अब आप अस्वस्थ होते जा रहे हैं। जिन भी लोगों को मैंने देखा है सर्वाइकल की शिकायत है, जिन भी लोगों को जोड़ों के दर्द की शिकायत है, जिन भी लोगों को गर्दन में कोई जकड़न की शिकायत है, उन तमाम लोगों से मैंने देखता हूं कि जब आप यहाँ की नसों को देखेंगे तो या तो नसें थोड़ी सी फूली हुई सूजी हुई मिलेगी या इसके अंदर हल्का हल्का सा ब्लैक आना शुरू हो जाएगा। इसका मतलब अब आप सतर्क हो जाएं कि जो आपकी नसों के अंदर इफेक्शंस है, जो इफेक्टनेस है ब्लड का, वो धीरे धीरे बॉडी से कम होती जा रही है और ये सबसे खतरनाक स्थिति होता है किसी भी व्यक्ति के लिए। तो अगर आप चाहते ये हैं कि आपके जीवन से रोग समाप्त हो जाए, आपको दवाइयों का सेवन ना करना पड़े, आप दवा खा खा कर परेशान हो गए हैं, क्योंकि दवा इसलिए परेशान मैं बंधुओं नहीं कहता हूं कि आप हो जाते हैं, उसका एक बहुत बड़ा कारण भी है। आप जैसे मैं कहता हूं, महीने में कोई व्यक्ति पचास हजार रुपया कमाता है, उसका दस से पंद्रह हजार रुपया डॉक्टर दवा और पैथोलॉजी टेस्ट के नाम पर चला जाता है। मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि अगर वो पैसा आपको बचेगा तो आपके अपने परिवार में इस्तेमाल होगा ना, जो आप अपने जीवन में चाहते हैं वो तो कम से कम कर पाएंगे ना। ऐसे छोड़ देंगे तो बात बनेगी नहीं। लेकिन आप कमा किसके लिए रहे हैं? फिर आप कमा इसलिए रहे कि रोज डॉक्टर को पैसा देना है, रोज हॉस्पिटल को पैसा देना है, रोज पैथोलॉजी को आपको पैसा देना है। इससे हम कैसे बच सकते हैं? इससे बचने का तो उपाय हम सबको ढूंढना पड़ेगा। मेरे को ऐस, ऐसा लगता है कि एक कोई भी रोग के लिए, चाहे आपका थायराइड की प्रॉब्लम हो, चाहे ज्वाइंट की प्रॉब्लम हो, चाहे किडनी की प्रॉब्लम हो, अगर बहुत क्रिटिकल स्थिति में आप आयुर्वेद के पास आते हैं तब भी आयुर्वेद साल भर से ज़्यादा आपको दवा खाने की सलाह नहीं देता। लेकिन अगर आप स्टार्टिंग फेज में रोग के आ जाते हैं तो मुझे लगता है कि दो तीन महीना, चार महीना, छः महीना, सात महीना बहुत होता है किसी भी रोग को समाप्त करने के लिए। लेकिन ठीक उसके उलट अगर आप एलोपैथी की व्यवस्था में जाएं तो मैं देखता हूं लोग सालों साल दवा खा रहे हैं। कोई दस साल से दवा खा रहा है, कोई पाँच साल से दवा खा रहा है, कोई आठ साल से दवा खा रहा है, कोई बीस साल से दवा खा रहा है। उसको यही नहीं पता कि दवा कब समाप्त होगा, उसको यही नहीं समझ में आता कि मैं दवा छोड़ूंगा कब। और एक दिन जब आप एक दवा खाते हैं डायबिटीज का, धीरे धीरे आपको किडनी में इन्फेक्शंस हो जाता है, धीरे धीरे आपकी आंत में इन्फेक्शंस हो जाता है। फिर आप यही नहीं सोच पाते हैं कि अब मैं किसका उपचार करूं, अब किसकी दवा खाना है, क्योंकि आपके पास दवा तो बचा नहीं है।
तो अगर आप इन सब चीज़ों से सही मायने में बचना चाहते हैं, अगर आपको लगता है कि मैं इन सब चीज़ों से बच सकता हूं, तो आप उसके लिए प्रयास करें। अगर आप उसके लिए नहीं प्रयास करते हैं तो इसमें गलती किसी की नहीं है। आप खाते रहिए दवाई, क्या फ़र्क पड़ता है? आप रोज दवाइयाँ मंगाइए, रोज खाइए, किसको क्या पड़ी है। लेकिन अगर आप सच में अपने परिवार में खुशी देखना चाहते हैं, आप सच में चाहते हैं कि आपका परिवार खुश रहे, आप अपने जीवन में स्वस्थ रहें, तो उसके लिए बड़ा ज़रूरत है सही चीज़ों का ज्ञान और सही तरीके की औषधि का निर्माण और सही तरीके की औषधि के साथ सही व्यवस्था के साथ खाना। एक बात और भी मैं आपको यहाँ पर बता दूं, आप कोई भी दवा खाते हैं, आयुर्वेद के अंदर एक चीज़ बहुत सुंदर व्यवस्था के तौर पे कही गई है कि जब हम औषधि का निर्माण करते हैं तो उस औषधि में आग्रह की पहले भाव होता है, जिसको हम प्रार्थना करते हैं। तो पहली जो औषधि बनती थी हमारे पूर्वजों के समय पर, जब आयुर्वेद अपने सबसे परम परचम पर था, तो वहां पर औषधि के साथ आपकी एक बड़ी सुंदर व्यवस्था थी कि आपकी औषधि का पहले आग्रह होता था, फिर उन प्राकृत के साथ आपको मिलाप किया जाता था, उसके साथ आपकी रिक्वेस्ट किया जाता था और फिर औषधि आपको दी जाती थी। तो वो औषधि आपके जब जीवन में जाता था तो वो औषधि आपको चमत्कारिक रूप से लाभ देता था। आज वो परंपरा तो बिल्कुल समाप्त सी हो गई। हम कहते हैं महाराज जी हम आयुर्वेद 10 साल से खा रहे हैं, 20 साल से खा रहे हैं। मैं कहता हूं आप 50 साल से आयुर्वेद खा लीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ सकता आपके जीवन पे और ना पड़ेगा, क्योंकि जब तक आप कारण को नहीं समझ लेंगे, क्योंकि औषधि निर्माण की प्रक्रिया जो बड़ी जटिल प्रक्रिया है इस भारत में, और यूरोप के देशों में आप जाएंगे धीरे धीरे वहां पर भी ये प्रक्रिया लोग अपनाना शुरू कर दिए हैं। पहले औषधि की प्रार्थना होती है, फिर उससे आग्रह किया जाता है और फिर उसका आचमन किया जाता है, यानी कि फिर उसको ग्रहण किया जाता है। कौन से रोग में, किस तिथि में, किस नक्षत्र में कौन सी औषधि का निर्माण होना चाहिए, यह आयुर्वेद का पहला शर्त है। क्या वो लोग उस फॉलो को, सिस्टम को कोई अपनाता है? नहीं अपनाता है। तो जब सिस्टम आप नहीं अपनाएंगे तो कैसे ये मान लेंगे कि आप ठीक हो जाएंगे? फिर तो आप दवा खाते रहिए, क्या फर्क पड़ता है। मैंने ऐसे मरीजों को ठीक किया है जो शायद कभी वो सोच भी नहीं सकता था कि मैं कभी ठीक हो सकता हूं। वो शायद उसके लिए असंभव सा लगता था कि नहीं, ये कैसे चमत्कार हो सकता है, लेकिन वो हुआ है उसके जीवन में। और वो इसलिए नहीं हुआ है कि उसने औषधि सेवन किया, नहीं, उसके साथ साथ जो उसका भरोसा आयुर्वेद पे रहा है, परमात्मा पे रहा है, ईश्वर पे रहा है, वो उसके लिए सबसे बड़ी बात रही है। वो भरोसा ऐसे नहीं जगता है, एक दिन में भरोसा नहीं आ जाता है। उस भरोसे के लिए कई पीढ़ियां खपती हैं उसके साथ। आज ये Kripa Shakti पे भरोसा ऐसे नहीं आया है।
कई पीढ़ियां इसके अंदर लगी रही, तो जाके Kripa Shakti आपके जीवन में एक नया आयाम तक पहुंचा है। वो ऐसे नहीं पहुंचा है, वो भरोसा है, क्योंकि जब तक वो भरोसा नहीं आपके जीवन में आएगा तब तक आपके जीवन में कुछ आ ही नहीं सकता है। तो ये Kripa Shakti, आयुर्वेद, साइंस, ये सब जीवन का एक व्यवस्था है जहां पर आप सब अपने जीवन से जुड़कर अपने तमाम प्रकार की जो अलग-अलग बीमारियां जिसकी वजह से आप परेशान सुबह से लेकर शाम तक रहते हैं, उससे निवृत्त आपका हो सकता है। जैसे कि मान लीजिए कि किसी व्यक्ति को घुटनों में दर्द है, घुटने से वो चल फिर नहीं सकता है, वो क्या करेगा? अनुमूलन वो डॉक्टर के पास जाएगा, डॉक्टर कहेगा कि आपको इसमें ऑयल्स की कमी हो गई है, अब इसको घुटना का रिप्लेसमेंट करना पड़ेगा। लेकिन आयुर्वेद में ठीक उसके उलट बात कही जाती है। आयुर्वेद में घुटने को रिप्लेसमेंट की कोई मेडि-, कोई सलाह ही नहीं है। घुटने का रिप्लेसमेंट तभी आप कराइए जब आयुर्वेद उस पर बिल्कुल अपना हाथ खड़ा कर दे, वो कभी हो नहीं सकता है। क्योंकि घुटने का रिप्लेसमेंट तभी हो सकता है जब उसके पास इलाज ना हो, तभी वो कहेगा ना कि घुटने को बदलवा दीजिए। लेकिन आप जरा ये बताइए कि कितने प्रतिशत लोग घुटने को बदलवा कर अभी तक स्वस्थ महसूस करते हैं? शायद आपको जवाब मिलेगा कि शायद एक दो प्रतिशत लोग भी नहीं मिलेंगे आपको ऐसे, जिन्होंने घुटने को चेंज कराया और उसके बाद उनके जीवन में ठीक ठाक से चल फिर पा रहे, नहीं जा सकते। क्योंकि जो प्रकृति देती है उसका इस दुनिया में कोई रिप्लेसमेंट नहीं हो सकता है। जो परमात्मा जो शरीर आपको बनाकर एक बार दे देता है, उसको चाहे जितना मर्जी आप अपनी तरफ से कोशिश कर लें, उसका कोई रिप्लेसमेंट नहीं हो सकता है। वो रिप्लेसमेंट इसलिए नहीं हो सकता है क्योंकि रिप्लेसमेंट आप कर ही नहीं सकते हैं, क्योंकि रिप्लेसमेंट कैसे होगा आपके जीवन में। तो अगर आप इन सब चीजों से आप बचना चाहते हैं, अगर आपको ये लगता है कि मैं ये दवा खा रहा हूं और मुझे इससे आराम नहीं मिलता, तो बेहतर है उसको छोड़ दीजिए, कोई उसमें गलत बात नहीं है। लेकिन अगर आप उसी दवा को आप सिर्फ डॉक्टर चेंज करते रहें, सिर्फ कंसल्टेंसी चेंज करते रहें, दवा का नाम चेंज करते रहें, तो फिर तो कोई बात होने वाली नहीं है आपके जीवन में, और उससे आपके जीवन में तो कुछ आराम मिलेगा नहीं। तो मेरा सिर्फ एक ही मकसद है, अगर देश के किसी भी हिस्से में आप रहते हो या देश के बाहर किसी भी हिस्से में आप रहते हो, अगर आपने ये सिर्फ सोच लिया है कि मुझे दवा छोड़ना है, अब जिंदगी को आनंद से जीना है, तो आप Kripa Shakti में आए, आयुर्वेद विद साइंस में आए। अदरवाइज आप यहां पर ना आए, क्योंकि आपका फिर समय खराब हो जाएगा। मेरे पास तो उसी लोगों, उन्हीं लोगों की जरूरत है जो चाहते हैं कि मैं दवा छोड़ूं, जो चाहते हैं कि मैं स्वस्थ हूं।
जिनको दवा खाना है उसके लिए तो पूरी दुनिया पड़ी हुई है, आप जाइए ना, जगह जगह दवा की दुकानें खुली हुई हैं, आप जाइए, लीजिए दवाई और खाइए, क्या फ़र्क पड़ता है। लेकिन मेरे पास आइए तो ये सोच कर आइए कि वहाँ जाने का मतलब है कि मेरी ज़िंदगी से दवा समाप्त होगा। वहाँ जाने से मतलब है कि आपके जीवन में अब कोई रोग नहीं है, तो तो आप मेरे पास आए और तभी जाके आपके जीवन में आनंद भी आएगा, नहीं तो ऐसे फिर भटकते रहिए। एक व्यक्ति, बहुत सारे लोग मेरे पास जब मैं सेंटर्स पे होता हूं तो लोग आते हैं, देखता हूं मैं लोगों को। एक पूछे महाराज, वो कम से कम इतना बंडल उसके पास रिपोर्ट होता है, इतने बंडल रिपोर्ट लेकर वो चलता है। और उस रिपोर्ट में आप बड़े हैरानी की बात है कि उस रिपोर्ट में मैं जब आप देखता हूं तो मुझे बड़ा हैरानी होता है, ना जाने कितने सालों साल उस रिपोर्ट को लेकर घूम रहा होता है और पता चलता है कि उसके जीवन में कुछ समस्या थी ही नहीं। एक एक व्यक्ति मुझे ऐसा लगता है इस भारत में साल में कम से कम 10 से 15 अल्ट्रासाउंड तो करा ही लेता है, 2-3 बार ईसीजी करा लेता है, और भी जो टेस्ट होता है वो भी हम लोग करा लेते हैं। ठीक है, आपने करा लिया, जरा आप उसका कैलकुलेट करके देखिए पूरे साल में आपने लैब पैथोलॉजी को कितना पैसा दिया है। आपको जान के हैरानी होगी कि एक मिडिल क्लास मिडिल क्लास वाला जो व्यक्ति है जिसकी तनख्वाह 25 से तीस हजार रुपया है, वो पूरे साल में लगभग 50 से साठ हजार रुपया सिर्फ पैथोलॉजी को दे देता है टेस्ट के नाम पर। और मैं कहता हूं इससे कम पैसे में, बहुत कम पैसे में आप अपने रोग को जड़ से समाप्त कर सकते हैं। तो सही क्या है जरा आप ये सोचिए, सही पैथोलॉजी में जाना सही है या सही उपचार कराना सही है? जैसे कि मान लीजिए, जैसे मैं आज आपको वेरिकोज की बात कर रहा था, नसों की बात कर रहा था, नसों में जकड़न सी है, नसों के अंदर सूजन है, नसों के अंदर कालापन आ रहा है, ये सब वेरिकोज वेंस की निशानी है, जिसको हम वेरिकोज वेंस आप मॉडर्न साइंस में कहते हैं। वहां पर आप ये बड़े हैरानी, आप किसी भी बड़े से बड़े डॉक्टर से पूछिए कि क्या वेरिकोज वेंस के लिए कोई मेडिसिन है क्या, वो कहेगा नहीं, इसके लिए कोई मेडिसिन ही नहीं है। अब आपको कहेगा कि नस को यहां से ऑपरेशंस करिए, इस नस को काट दीजिए, यहां पर आर्टिफिशियल नसें लग जाएंगी और फिर ये आपका जीवन चलेगा। ये कौन सी बात हुई? क्योंकि उसके पास कोई ऐसा फार्मूला ही नहीं है जो वेरिकोज को ठीक कर सकता है। लेकिन देखिए वही तुरंत आयुर्वेद में देखिए, हमने आयुर्वेद में उसको बनाया है और आप उसको इस्तेमाल करके खुद आप देखिए कि कितने जल्दी आप स्वस्थ होते हैं। मैं कहता हूं कि आप दो महीने की मेडिसिन अगर आप किसी एलोपैथिक वाले से लेते हैं तो कम से कम हजार से पंद्रह सौ रुपया तो आप सिर्फ जांच के नाम पर आप खर्च करते हैं। हजार पंद्रह सौ रुपया डॉक्टर की फीस हो जाती है और इतना ही पैसा आपका लगभग लग जाता है दवा के नाम पर। तो चार से पांच हजार रुपया आप दो महीने में खर्च कर देते हैं। रोग जस का तस बना हुआ है।
आयुर्वेद में ठीक विपरीत काम होता है। हजार, पंद्रह सौ, दो हजार के अंदर आपका इलाज हो जाता है, आप ठीक हो जाते हैं। तो मुझे ये बताइए कि फिर आप किस बात के सोचते हैं? एक बड़ी अजीब सी बात है भारत में, लोग कहते हैं महाराज जी आयुर्वेद ना थोड़ा सा जल्दी काम नहीं करता। ये तो बहुत बड़ी गलत बात आप कहते हैं, क्योंकि लोगों ने अभी तक आपने आयुर्वेद को सही तरीके से मुझे लगता है सुना भी नहीं है और देखा भी नहीं है। आपने वही आयुर्वेद देखा है जो रोज गली मोहल्ले चौराहों पे मिलता है। मैं उस आयुर्वेद की बात ही नहीं कर रहा हूं, मैं उस आयुर्वेद की बात कर रहा हूं कि शायद आप हैरान हो जाएंगे कि जो बीमारी को एलोपैथिक मॉडर्न साइंस हाथ खड़ा कर देती है, उस बीमारी को मैं ठीक कर देता हूं आयुर्वेद के माध्यम से। जो कभी लोग चल फिर नहीं सकते थे और वही लोग चलने फिरने लगते हैं, तो अब इससे अच्छी बात उसके जीवन में और हो क्या सकती है। आप, आप छह साल तक बिस्तर पे पड़े हो, आपके घुटना जवाब दे दिया, आप नहीं चल पा रहे हो, आप पार्क टहलने का मन करता है, पार्क नहीं टहल पा रहे हो, मन करता है कि चलो यहां से उठ के कहीं और चले जाएं, नहीं जा पाते हो। और जैसे आप आयुर्वेद के शरण में आते हैं, जैसे आप Kripa Shakti के शरण में आते हैं, आप एक महीना दो महीने के अंदर चलना फिरना शुरू कर देते हैं। तो उस मरीज के लिए तो चमत्कार ही है ना, और क्या है उसके लिए तो चमत्कार से, चमत्कार से बड़ी और बात ही नहीं हो सकती उसके जीवन में। तो मेरा सिर्फ इतना है कि अगर सही समय पर सही तरीके से हम किसी भी चीज का इलाज करें तो संभव है कि हम उसमें सफलता प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन सही आयुर्वेद होगा क्या? मैं लोगों से कहता हूं आप मेरे यहाँ इलाज कराते हो, अगर दो महीने तीन महीने में आपको फर्क नहीं पड़ता, आप दवा बंद कर दो, कोई बात नहीं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। क्या पता मैं आपको सही तरीके से इलाज नहीं कर पा रहा हूं, लेकिन साल साल दो दो साल तक आप दवा खाएं और फिर भी रोग आपकी जस का तस बना रहे, फिर तो ये चिंता वाली बात है कि गड़बड़ी कहीं तो है। या तो आप अपने रोग को समझ नहीं पा रहे हैं, या जो डॉक्टर आपका इलाज कर रहा है वो रोग को नहीं समझ पा रहा है, या जो दवा बन रही है वो दवा ही सही नहीं है। अब तो आयुर्वेद में इतने सारे डुप्लीकेसी होती है कि आप सोच नहीं सकते। एक जड़ी बूटी के बहुत सारे अलग-अलग फार्मूलेशंस भारत में प्रचलन हो गए। अगर मैं कहूं किसी से तो मुझे अश्वगंधा दे दो, तो वो कहता अश्वगंधा कौन सा वाला चाहिए आपको। मैं बड़ा हैरान होता हूं सुनकर, क्योंकि हमने तो अपने गुरुकुल में अपनी व्यवस्था में एक ही अश्वगंधा सुना है। वो कहता नहीं महाराज इसमें दस वेराइटियां हैं, दो सौ रुपया किलो वाला भी है, पाँच सौ वाला किलो भी है, सात सौ वाला किलो भी है, दो हजार वाला किलो भी है। अब आप अपना खुद ही समझदार हैं, अगर दो सौ वाला किलो अश्वगंधा इस्तेमाल होगा तो वो दवा कैसी बनेगी आपके पास, वो दवा आपको क्या लाभ देगी, अब जरा खुद सोचिए। लेकिन करें क्या, करना तो पड़ रहा है। लेकिन मैं अपनी जीवन में इन सब चीज़ों से बहुत दूर रहा हूं। मैं लोगों से कहता हूं ठीक है भैया, आप समय दे रहे हो, आपको लाभ मिलना चाहिए, आप Kripa Shakti में आए हो, आप ठीक होके जाओगे। इस बात को सोच कर चलना कि अगर आप Kripa Shakti में आ गए हो तो आप ठीक होके ही जाओगे, ना तो कोई प्रश्न ही नहीं है। तो अगर आपको भी ऐसा लगता है कि आपने अभी तक दवा खाते रहे हैं, आपके रिश्तेदार हों, आपके बंधु हों, आपके दोस्त हों, कहीं भी आपको लगता है कि नहीं अब मुझे शायद Kripa Shakti में जाना चाहिए, तो आपका स्वागत है, आप आइए बिल्कुल। और इसलिए मैं हर शहर में हमने फ्री चेकअप का व्यवस्था रखा हुआ है। पहले जाइए सेंटर पर, अपनी बॉडी को चेकअप कराइए, डॉक्टर से पूरी तरह से बात करें और प्रयास करें कि ये रोग आपको हुआ क्यों है। पहली तो बात ये जाननी है, क्योंकि बहुत सारी मैं लोगों से एक बात कहता हूं कि आयुर्वेद में एक बड़ी मूल बात है जो हम अभी तक भूल गए हैं कि आयुर्वेद आग्रह का सब्जेक्ट है। आयुर्वेद में जब तक आप दवा का प्रार्थना नहीं करेंगे तब तक वो औषधि आपको कुछ असर दे ही नहीं सकती है। जैसे कि आप मंदिर में जाते हैं, भगवान को प्रार्थना करते हैं तो मन में संतुष्टि होती है कि मैं ठीक हो जाऊंगा। परमात्मा को आग्रह करते हैं मन में तो आपको लगता है कि नहीं अब मेरे जीवन में सब कुशल मंगल हो जाएगा। ऐसे ही औषधि के साथ है, जब तक औषधि को आप प्रार्थना ना करें, और कौन से रोग में कौन से प्रार्थना करना है ये भी बड़ा जरूरी है। वो अगर आप नहीं समझ पाते हैं तो फिर आपके जीवन में कुछ भी ठीक नहीं हो सकता है। इसलिए ठीक नहीं हो सकता है क्योंकि आपने औषधि को अनावरण किया है, आपने औषधि को रिक्वेस्ट प्रार्थना नहीं किया है। आप जैसे सुबह उठते हैं, गोली लिया और खा लिया, वो औषधि आपके जीवन में कोई प्रभाव नहीं डाल सकती। जैसे आप भोजन करते हैं, भोजन भी आग्रह की वस्तु है, उसके अंदर भी आग्रह है। जब तक उसके अंदर आग्रह नहीं होगा वो भोजन किसी काम का नहीं है, जितना मर्जी आप कोशिश कर लें। इसी तरह से औषधि के साथ है। तो जब मेरे पास लोग आते हैं तो मैं उनको पहला काम यही कह, कहता हूं कि पहले आप प्रार्थना करोगे तो फिर आप मेरी औषधि लेके जाओ। अगर आप प्रार्थना करके नहीं खाना है औषधि तो आप मेरी औषधि मत लेके जाओ। आप किसी भी धर्म के हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप इस्लाम को हो, आप हिंदू को हो, आप ईसाई हो, आप जैनी हो, हर धर्म का कोई बात नहीं। आपको जो याद है प्रार्थना अपने परमात्मा के लिए आप करिए, उसके बाद औषधि का सेवन करें। देखिए आपको कैसे जीवन में चमत्कार मिलता है, देखिए कैसे आपके जीवन से रोग समाप्त होता है। ये सब करना पड़ेगा आपको, ये सब आपको जानना पड़ेगा।
सिर्फ दवा खाने से आपके जीवन में सफलता नहीं हासिल होगी। तो जो मैं टॉपिक कह रहा था वेरिकोज वेन्स में, वेरिकोज वेन्स में होता क्या है कि जब वेरिकोज वेन्स की स्टार्टिंग होता है उस समय हल्का हल्का सा आपको कुछ चीज़ों का ध्यान देने से आपको पता चल जाएगा। जैसे मैंने आपको बताया, अगर यहाँ पर कालापन नसों के अंदर आ रहा है तो बिल्कुल आप सतर्क हो जाएं कि आपको वेरिकोज वेन्स की शिकायत है। बॉडी में कहीं भी नसों के अंदर जरा सा भी कालापन आ रहा है तो ये सतर्क होने की ज़रूरत है कि अब आपके नसों के अंदर खून का संचार जो है उसकी स्पीड जो है वो धीरे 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 कम होती जा रही है, यानी कि अब धीरे धीरे आपको वेरिकोज वेन्स होता जा रहा है। तो आपको वो धीरे धीरे धीरे, और वेरिकोज वेन्स के साथ एक बड़ी अजीब सी स्थिति है, अगर एक नस के अंदर कोई प्रॉब्लम होगी वो तुरंत दूसरे नस में पकड़ जाती है। क्यों? क्योंकि एक नस दूसरे नस के साथ कनेक्ट है, एक नस के साथ दूसरे नस की कनेक्टिविटी बनी रहती है। तो जैसे एक नस में आपकी प्रॉब्लम हुई कि दूसरे नस में तुरंत पहुंच जाती है। इसलिए इसको कहते हैं कि जब एक बार वेरिकोज हो जाए तो वो एक छुआछूत की तरह फैलता है, एक नस से दूसरे, दूसरे नस में तीसरे। तो जैसे कभी आपका दर्द यहां पर गर्दन में हो रहा हो, कमर गर्दन के शोल्डर के नीचे हो रहा हो, तुरंत आपको दर्द पता चलेगा कि आपके पैरों में पहुंच गया। पैरों में दर्द हो रहा, तुरंत आपको पता चलेगा कि ये तो मेरे सर में दर्द होने लगा। सर में जैसे दर्द को ठीक किया तो पता चला कि आपके कमर में दर्द हो गया। ये सब इसके लक्षण है, ये सब इसके लक्षण है वेरिकोज वेन्स के। तो अगर आप भी वेरिकोज वेन्स से परेशान हैं, आप भी वेरिकोज वेन्स को ठीक करना चाहते हैं, तो वेरिकोज जो हमारा व्यवस्था है उसको अपनाइए और अपने जीवन में अपनी तमाम प्रकार के रोगों से हमेशा के लिए छूटे रहें। तो आज चूंकि इस घड़ी का इशारा भी हो गया, अब आप लोग स्वस्थ रहें, निरोग रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और Kripa Shakti के साथ ऐसे जुड़े रहें ताकि आपके जीवन की तमाम प्रकार के रोगों को हम ठीक कर सकें। नमस्कार, राधे राधे।